तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे tool के बारे में बताने वाले हैं जिस tool से आप किसी भी मोबाइल को अनलॉकिंग कर सकते हो, पैटर्न, पिन, पासवर्ड या FRP unlock कर सकते हो सिंगल क्लिक्स के अंदर। देखो दोस्तों, ये tool जो है अभी के टाइम में बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग चल रहा है और दोस्तों इस tool के ऊपर मैंने बहुत सारे अपने चैनल पे वीडियो भी अपलोड किए हैं अनलॉकिंग के, FRP के, हर एक मॉडल के, ठीक है। तो अभी मैं आपको प्रूफ के लिए दिखा देता हूँ। देखो दोस्तों, मेरे पास जो एक दो तीन ऐसे वीडियो हैं, यहाँ पे देख सकते हो। ये जो Redmi ten A, ten A है और यहाँ पे बहुत सारे फ़ोन हैं, Infinix Hot ten F R P का, टेन ए का FRP अनलॉकिंग का मैंने बहुत यहाँ पे देख सकते हो। ओप्पो ए थर्टी वन का जो यहाँ पे अनलॉकिंग के वीडियो हमने बनाए हुए हैं। यहाँ पे और भी इसको इंस्टॉलेशन के भी प्रोसेस हमने अपने चैनल पे वीडियो बनाए हैं, लेकिन वो TPS version 2.0 का था, ठीक है। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि TPS वर्जन 3.0 को कैसे आप इंस्टॉल करोगे और इस tool के अंदर क्या-क्या आपको फीचर्स देखने को मिलेगा, कौन से मोबाइल आपको सपोर्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। सब कुछ आपको डिटेल्स के साथ बताने वाला हूं, तो वीडियो पे बने रहना। और दोस्तों ये जो tool है आपको इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या तो आप हमारे वेबसाइट पे विजिट करके देख सकते हो Alam mobile tech dot com पे, ठीक है। तो इस वेबसाइट पे जाओगे तो आपको ईजिली बहुत सारे अनलॉकिंग tool बिल्कुल फ्री में मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन दोस्तों इसका कुछ कंडीशन है, इस tool के अंदर आपको एक पासवर्ड देखने को मिलेगा जो कि मैं वीडियो के किसी भी पार्ट पे आपको दिखा सकता हूँ, यानी कि शो कर सकता हूँ। इस जो tool है अभी के टाइम में बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग में है tool, ठीक है। और tool को मैं थोड़ा सा भी बग वगैरह कुछ भी नहीं है, बहुत ही अच्छे से वर्क कर रहा है, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम इसको इंस्टॉल करेंगे, इंस्टॉल करके आपको दिखाएंगे और tool को कहाँ से डाउनलोड करोगे ये भी हम आपको दिखा देते हैं। तो आपको डायरेक्टली हमारे वेबसाइट पे चले जाना है अगर जाना चाहते हो। अगर नहीं जाना चाहते तो दोस्तों आपको करना क्या है, आपको हमारे वेबसाइट पे या हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। देख सकते हो TPS tool version two free unlock tool 2024 latest 5G CPU supported है इसके अंदर, यहाँ पे देख सकते हो क्वालकॉम के भी, ठीक है। तो इसी के अंदर आपको थ्री भी मिल जाएगा और आपको टू भी मिल जाएगा, दोनों आपको इंस्टॉल कर सकते हो, दोनों भी डाउनलोड कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन अलग से मैं इसके ऊपर अभी वीडियो अप, अ, मतलब एक अभी अपलोड करने वाला हूँ थ्री पॉइंट, अ, वर्जन थ्री पॉइंट ज़ीरो को, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो इसको भी मैं अपलोड कर दूंगा, ये, अ, टू है और इसके ऊपर थ्री अपलोड करूँगा, ठीक है। तो दोस्तों अभी देखो यहाँ पे देख सकते हो ये जो है मेरे पास TPS tool है, वी थ्री यानी कि वर्जन थ्री है, थ्री पॉइंट ज़ीरो बोल सकते हो आप इसको। तो आपको इसको कैसे इंस्टॉल करना है सब कुछ आपको डिटेल्स के साथ बताऊंगा। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको जी फाइव मिलेगा, इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। ऐसा नहीं है कि आपको मतलब फ्री में मिल जाएगा, आपको इसके अंदर पासवर्ड देखने को मिलेगा, तो वो पासवर्ड इस वीडियो में कहीं पे भी आपको दिखा सकता हूँ, ठीक है। तो अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो ये इसको इंस्टॉल कैसे करना है, यानी कि कैसे आप इसको इंस्टॉल करोगे। तो यहाँ पे देख सकते हो हमने एक्सट्रैक्ट करा, उसके बाद डबल क्लिक करके और इसको जो है रन करना है। आपको सबसे पहले दोस्तों क्या करना है, आपको जो है विंडो डिफेंडर जो होता है, विंडो सिक्योरिटी का जो डिफेंडर होता है उसको जो है डिसेबल करना होगा, रियल टाइम प्रोटेक्शन, ठीक है। इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाने का सोच रहा हूँ कि आप वन क्लिक के अंदर जो है डिफेंडर कैसे ऑफ कर सकते हो, इनेबल कर सकते हो, ठीक है। उसके ऊपर बहुत जल्दी अपने चैनल पे वीडियो लाने वाला हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों करना है कि यहाँ पर रन एनीवे कर देना है। तो यहाँ पे यस मांगेगा, इंस्टॉल करना है। यहाँ पे देख सकते हो ये पासवर्ड मांग रहा है, तो यहाँ पे हम पासवर्ड यहाँ पे डाल देते हैं TPS, ठीक है। यहाँ पे हमने पासवर्ड डाल दिया और यहाँ पे नेक्स्ट किया, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा कि पासवर्ड हमने कौन सा इसके अंदर डाला हुआ है, ठीक है। तो पासवर्ड भी मैं आपको बता दूंगा, ऐसा नहीं है कि आपको नहीं बताऊंगा, लेकिन वीडियो कुछ आपको देखना पड़ेगा, नहीं तो आप लोग क्या करते हो कि आप लोग लिंक से डाउनलोड करते हो और फटाक से इंस्टॉल करना शुरू कर देते हो और वीडियो छोड़ के चले जाते हो, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है, आपको फुल वीडियो वॉच करना होगा और फुल नॉलेज। नहीं तो बहुत सारे लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हैं, भाई मेरा इंस्टॉल नहीं हो रहा है, ये गड़बड़ है, वो है, वो है। ऐसा कुछ नहीं है, आपको वीडियो को फुल वॉच करना है। यहाँ पे देख सकते हो ये जो है TPS tool यहाँ पे हमारा आ चुका है। अब दोस्तों इसको जो है यहाँ पे ओपन करोगे तो दोस्तों देखना इसके अंदर आपको एक हार्डवेयर आईडी मांगेगा और यहाँ पे देख सकते हो इसका कीजन भी दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो ये डायरेक्ट ओपन हो गया। अब दोस्तों करना क्या है, यहाँ पे इसको कुछ नहीं करना है, TPS tool को जो है इसको ओपन करना है। और जब आप फर्स्ट बार अपने पीसी के अंदर इंस्टॉल्ड करोगे इसको, तो यहाँ पे जो है यहाँ पे हार्डवेयर आईडी मांगेगा। डब इसको डबल क्लिक करके TPS tool को डबल क्लिक करके ओपन करोगे तो यहाँ पे हार्डवेयर आईडी मांगेगा। हार्डवेयर आईडी यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे लाके पेस्ट करना है और पेस्ट करने के बाद इस तरीके से आपको जनरेट कर देना है। जनरेट करोगे तो कुछ इस तरीके से आपको कोड मिलेगा। कोड ले जाकर आपको डायरेक्ट TPS tool के अंदर यहाँ पे पेस्ट कर देना है। बस बात ख़त्म, इसी तरीके से करना है, बाकी इसमें कुछ है नहीं। अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो TPS tool को हमने डबल क्लिक करके ओपन किया। ओपन करने के बाद हम आपको दिखाते हैं इसके अंदर कौन-कौन से फ़ोन आपको सपोर्ट मिलेंगे वर्जन थ्री पॉइंट ज़ीरो में, ठीक है। यहाँ पे वर्जन भी इसका देख सकते हो। तो अब दोस्तों यहाँ पे देख देखो शाओमी के अंदर आपको बहुत सारे चीज़ मिल जाएंगे। यहाँ पे शाओमी के अंदर इतने सारे मॉडल्स हैं आपको देखने को मिलेगा, नाइन ए, मतलब हर एक फ़ोन आपको यहाँ पे फोर जी फ़ोन खास करके ज़्यादातर इसके अंदर मिल जाएंगे, जो बहुत सारे टूल्स के अंदर नहीं होता है। और दोस्तों इस tool का ख़ास बात ये है कि वन क्लिक के अंदर ये tool वर्क करता है। मैंने बहुत सारे वीडियो इसके ऊपर बनाए, मतलब बहुत ही अच्छा, बहुत सारे tool हैं, कभी पकड़ेंगे कभी नहीं पकड़ेंगे, लेकिन इसमें थोड़ा सा भी अगर आपका यूएसबी डाटा केबल अटैच करा, फटाक से काम ख़त्म, ऐसा है। यहाँ पे एम आई असिस्टेंट के अंदर बहुत सारे चीज़ें कर सकते हो, account F R P, erase F R P, boot loader, factory reset, format, storage, Y P F C, ये सब हैं। और यहाँ पे मॉडल्स भी आपको डायरेक्ट आ जाएगा। अब यहाँ पे बूट लोडर अनलॉकिंग, यहाँ पे देख सकते हो इतने सारे फ़ोन को जो है बूट लोडर अनलॉकिंग कर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे शाओमी के अंदर मीडियाटेक में भी बहुत सारे चीज़ें हैं आपको यहाँ पे रेडमी नोट 11 और नोट 11 फाइव जी यहाँ पे देख सकते हो। ए डी बी के अंदर जाते हैं, ए डी बी के अंदर काफ़ी सारे A D B mode, slide mode, D M, D M verify, यहाँ पे बहुत सारे चीज़ें चेक कर सकते हो। हवाई के अंदर देख सकते हो, इसमें भी ई डी एल मोड में और ए डी बी मोड और बहुत सारे चीज़ें मोड यहाँ पे दिए गए हैं। और हवाई के इसमें काफ़ी सारे मॉडल्स हैं, यहाँ पे देख सकते हो। बहुत सारे टूल्स के अंदर ये सब मॉडल्स आपको हवाई के मॉडल्स देखने को नहीं मिलते हैं। तो मेरा आपसे यही एक ये रिक्वेस्ट है कि इस tool को ज़रूर अपने पीसी के अंदर रखना, क्योंकि इसके अंदर खास करके मीडियाटेक और क्वालकॉम का सीपीयू बहुत ही ज़बरदस्त सपोर्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे देख सकते हो हवाई के मॉडल्स हैं, ए डी बी का देख सकते हो, A D B enable F R P कर सकते हो, यहाँ पे format data F R P log दोनों एक साथ कर सकते हो, ठीक है। अभी मैं आपको एक इसका प्रूफ भी दिखाने वाला हूँ, मेरे चैनल पे आपको इसका प्रूफ भी दिखने को मिल जाएगा। सैमसंग के अंदर कोई ख़ास तो अपडेट इसके अंदर नहीं है, लेकिन जो भी है पाँच छः फ़ोन भी है बस। यहाँ पे एम टी पी मोड के अंदर ये सब भी चीज़ें बहुत सारे टूल्स के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे, लेकिन ख़ास करके यहाँ पे जो अदर्स के अंदर दिया गया है भाई बहुत ही ज़बरदस्त है। मैंने बहुत ही अच्छे से ट्राई करा इसको। हवाई के अंदर देख सकते हो इतने सारे मॉडल्स हैं। फिर आपको ओप्पो के अंदर बहुत सारे ऐसे मॉडल्स मिलेंगे जो कि अच्छे अच्छे टूल्स के अंदर आपको देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। यहाँ पे रियलमी थ्री, रियलमी, ओप्पो, यहाँ पे सब वो जो होता है बहुत सारे यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे फॉर्मेट फैक्ट्री वगैरह कर सकते हो। क्वालकॉम का जितने सारे सीपीयू हैं इसमें अच्छे खासे दिए गए हैं, ठीक है।
अब यहाँ पे मीडिया टेक पे चलते हैं। देखो दोस्तों, मीडिया टेक मेरा इस इस tool में बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है, क्योंकि इस tool को मतलब बहुत ही अच्छे से यूज करता हूँ भाई, बहुत ही अच्छे से। और ये जो tool है अभी के टाइम में बहुत ही ज़बरदस्त काम कर रहे हैं। यहाँ पे जितने सारे हैं कोई भी एरर वगैरह कुछ आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। आपको अगर मान लो मीडिया टेक का सीपीयू है, कोई भी फ़ोन है मीडिया टेक का, और उसको क्या करो, पावर ऑफ कर दो। पावर ऑफ करके format data and plus F R P पे क्लिक करके स्टार्ट पे क्लिक कर दो। यहाँ पे मतलब सेकेंड्स चलेगा और उसको डाटा केबल लगाओ, वॉल्यूम माइनस प्लस डाल के बस खटा, काम ख़त्म, दो सेकेंड के अंदर आपका मतलब बिल्कुल ओके। ऐसा है इस tool के अंदर, बहुत ही मतलब मेरे हिसाब से। यहाँ पे यूनिसॉक आपको देख सकते हो, एस पी डी का बहुत सारे आपको देखने को मिल जाएंगे। ये जो tool है मतलब इतना अच्छा से वर्क करता है जिसका कोई हिसाब ही नहीं है, कोई जवाब ही नहीं है। यहाँ पे मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे एस पी डी का भी जो ऑप्शन है इसमें भी काफ़ी अच्छे खासे मॉडल्स वगैरह दिए गए हैं, यहाँ पे देख सकते हो। जियोनी का, इन्फिनिक्स का, अब इन्फिनिक्स का इतने सारे मॉडल हैं। फिर से आपको आईटेल में इतने सारे मॉडल्स आपको देखने को मिलेंगे जो कि बहुत सारे हैं। और यहाँ पर रियलमी के ये जो मीडिया टेक सी पी यू यूनिसॉक नार्जो जो सपोर्ट करता है एस पी डी का, वो सारे मॉडल्स हैं यहाँ पे। सी ट्वेंटी फाइव वाई, इक्कीस वाई, सी एलेवन, ये सब है। टेक्नो के अच्छे खासे इसमें मॉडल्स दिए गए हैं जो अभी के टाइम में ट्रेंड चल रहा है, मतलब बहुत सारे फ़ोन आते रहते हैं, वो सब चीज़ें आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। दोस्तों सबका कंडीशन एक ही है, बस मेरा जो ये फेवरेट है एफ आर पी भी करना होता है तो इरेज एफ आर पी पे लगाओ, स्टार्ट करो, हो गया काम ख़त्म। डबल क्लिक करके अपना लगाओ। यहाँ पे एंड्रॉयड का देख सकते हो, इसके अंदर कुछ खास नहीं है मेरे हिसाब से। यहाँ पे अगर, और इसके अंदर एक चीज़ ये है कि आप इसमें ड्राइवर इंस्टॉल कर सकते हो, हवाई का, एम टी पी का, ये सब ड्राइवर आपको इसी टूल्स के अंदर देखने को मिल जाएगा। क्लिक करके आप इसको ड्राइवर ऑलरेडी इंस्टॉल्ड कर सकते हो अपने पीसी के अंदर, ठीक है। और यहाँ पे डिवाइस मैनेजर भी आपको यहाँ पे ओपन कर सकते हो, ठीक है, इस तरीके से। टेस्ट मोड यहाँ पे देख सकते हो, check PC, clear temp file, ये सब चीज़ें आपको इसके अंदर अच्छे खासे दिए गए हैं, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही ज़बरदस्त tool है और इस tool को मैंने अच्छे से यूज करा हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों मैं इसका पासवर्ड आपको बता देता हूँ। इसका ना पासवर्ड है T P S V three. आपको लॉन्ग फॉर्म में लिखना है T P S V three, यही आपको डाल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। इसका पासवर्ड वही है टी पी एस वी थ्री, बस आपको डाल देना है और आपका जो है ये हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो इसमें स्पेस वगैरह नहीं लगाना है, बस आपको इसका जो है यही पासवर्ड है टी पी एस वी थ्री। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और दोस्तों मेरे चैनल पे आप पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलो मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।